गुड मॉरिंग स्टुडेंट, I am your mathematics teacher, I am from सर्षवती विद्यापीर senior secondary school Dear student, last videos में हमने thick and thin के बारे में सीखा था और बच्चो मैंने आपको बताया था thick means motor, thin means patla I hope आपको अच्छी तरह से ये chapter समझ में आया होगा आज बच्चो हम सीखेंगे बच्चो आज हमारा topic है heavy and light बच्चो heavy means bari, light means halka बच्चो heavy means bari, बच्चो बारी वो होता है जिसमें बहुत ज़्यादा version होता है और light वो होता है जो बहुत हलका होता है जिसमें बहुत कम version होता है I am heavy, मैं heavy यानि बारी हूँ बच्चो ये क्या है, watermelon है watermelon means tarbos I am heavy, मैं बारी हूँ बच्चो ये क्या है, apple है apple means save, apple means save, I am light, मैं हलका हूँ तो बच्चो अगर हम इन दोनों में comparison करते हैं तो watermelon apple से heavy है और apple watermelon से light है आगे देखो बच्चो let's do it tick right mark the heavy and close the light object तो बच्चो हमें जो heavy होगा उस पर तो right का mark करना है और जो light होगा उसमें हमें close का mark करना है तो बच्चो सबसे पहले देखो एक आपको यहाँ पर book दिख रही है और एक यहाँ पर आपको paper दिख रहा है तो बच्चो देखो यह book कैसी है यह heavy है पेपर की comparison में तो इसमें हम क्या करेंगे heavy पर हम right का mark करेंगे और यह paper कैसा है यह light है तो right पर हम क्या करते हैं light पर हम close का mark करते हैं आगे देखो बच्चो यह Kate के baby है और यह elephant का baby है तो बच्चो इन दोनों में comparison करेंगे तो ये कैसा है ये बच्चो light है elephant के comparison में तो बच्चो इसमें हम क्या करेंगे cross का mark करेंगे और इसमें हम बच्चो right का mark करेंगे आगे देखो बच्चो ये two gifts है तो इनमें से बच्चो कौन सा heavy है बच्चो ये वाला heavy है और ये light है तो बच्चो इनमे comparison करते हैं तो ये heavy है, heavy पर हम क्या करेंगे right का mark करेंगे और जो light है उस पर light पर हम क्या करेंगे cross का mark करेंगे आगे देखो बच्चो ये pen की निप है और ये pencil है तो बच्चो इन दोनों में comparison करेंगे तो बच्चो कौन सा हैवी है यह है तो बच्चो हम इस पे क्या करेंगे राइट का मार करेंगे और इस पे हम रोस का मार करेंगे तो बच्चो आज हमने सीखा हैवी और लाइट के बारे में बच्चो अब हम सीखेंगे कुछ टेबल्स बच्चों लास्ट वीडियो में हमने टू एंड थी की टेबल सीखी थी और मुझे उमीद है आपने अपनी नोट बुक में राइट एंड लन दोन्नों कर ली होगी आज बच्चों हम सीखेंगे फॉर एंड फाइब की तो बच्चों सबसे पहले देखो एक और पापर से देखो बच्चों 4 बन जा 4, 4 तूजा 8, 4 तूजा 12, 4 तूजा 16, 4 फाइब जा 20, 4 तूजा 24, 4 सेवन जा 28, 4 एट जा 32, 4 नाइब जा 36, 4 तैन जा 40 अब आगे देखो बच्चों, 5 की, 5 बन्जा 5, 5, 2 जा 10, 5, 3 जा 15, 5, 4 जा 20, 5, 5 जा 25, 5, 6 जा 30, 5, 7 जा 35, 5, 8 जा 40, 5, 9 जा 45, 5, 10 जा 50 बच्चों एक बार देखो, 5 बन्जा 5, 5, 2 जा 10, 5, 3 जा 15, 5, 4 जा 20, 5, 5 जा 25, 5, 6 जा 30, 5, 7 जा 35, 5, 8 जा 40, 5, 9 जा 45, 5, 10 जा 50 तो बच्चों आज आपको में नोट बुक में 4 एंड 5 की टेबल राइट डाउं करने हैं और लर्न करने हैं, हैव ए नाइस टेए जा देव एदो करने हैं